हेलो फ्रेंड्स, अभी तक हमने समझा है कि जो marxism है, this was the concept which was originated from the work the Communist Manifesto. और ये किसने लिखा था? ये German philosopher Karl Marx and Friedrich Engels in nineteen century. दोस्तों ये जो 1200 वर्ड्स का पैम्फलेट था, ये यहाँ से marxism की शुरुआत हुई थी। अभी तक हमने समझा कि क्लास बेस्ड सोसाइटी क्या होती है, कि सोसाइटी में दो क्लास होती हैं अकॉर्डिंग टू देम। वो क्लासेस हैं bourgeoisie and proletariat class. Bourgeoisie वो लोग होते हैं जिनके पास चीज़ें होती हैं, haves, and proletariat have not. मतलब बोर्जुआजी क्लास जो है एक तरह से रिच क्लास है, प्रोलेटेरिएट जो अपने लेबर को सेल करते हैं और उनके लिए फैक्ट्रियों में काम करते हैं बहुत ही कम वेजेस पे। ठीक है दोस्तों। दोस्तों इनकी मटेरियलिस्टिक अप्रोच थी, ये भी हम जानते हैं, और इनके हिसाब से कह, ये कहते हैं कि money determines our social status, ideas, thoughts. क्योंकि ये सारी चीज़ें, जिसके पास पैसा होगा उसके पास पावर होगी, उस पर रिस्पेक्ट होगी, उस पर स्टेटस होगा, ये आप सब जानते हैं, आज भी वही है। तो दोस्तों ये कहते थे कि ये जो चीज़ें हैं ये कैसे आती हैं, मनी जो है किसी के पास ज़्यादा है, किसी के पास कम है, ऐसा नहीं होनी चाहिए। तो ये जो क्लास बेस्ड स्ट्रगल है इसको ही ख़त्म कर देना चाहते थे। कहते थे कि सबको जब एक जैसी चीज़ें मिलेंगी तो ये क्लास स्ट्रगल ख़त्म हो जाएगी और सोसाइटी में शांति हो जाएगी, कोई कन्फ्लिक्ट नहीं होगी। ठीक है, लेकिन ये कहते हैं कि जो रूलिंग क्लास है, यहाँ इंपॉर्टेंट कंसेप्ट है जिसे हम कहेंगे false consciousness and class consciousness. ये कहते हैं कि रूलिंग क्लास जो है it creates false consciousness. दोस्तों false consciousness को समझेंगे। false consciousness क्या है? झूठी चेतना। ठीक है, और ये कैसे जगाई जाती है जो रूलिंग क्लास है, जो नीचे वाली क्लास है, उन लोगों के लिए। जैसे एग्जांपल लीजिए, आजकल कोई यूट्यूब में बहुत सारे ऐसे चैनल्स हैं जो आपको मिल रहे होंगे एक शेयर मार्केट के बारे में आपको समझाते हुए, ठीक है, कि दस रुपये का शेयर खरीद लीजिए, दस साल रहने दीजिए, हो सकता है आप अमीर बन जाए। How to become rich in by investing hundred rupees, how to become rich in hundred days, etcetera etcetera. Rich word का यूज़ करेंगे, मीन्स वो आपकी consciousness के साथ खेल रहे हैं और वो आपकी सोच पे राज कर रहे हैं। ये सभी की सभी चीज़ें एग्जाम्पल के तौर पे हैं, नो पर्सनल कन्फ्लिक्ट। ठीक है दोस्तों, दोस्तों बेसिकली वो आपकी क्लास से ऊपर है। अगर आप उस वीडियो को देख रहे हैं, अगर आप रिच हैं तो आप क्यों देखेंगे उसकी वीडियो को, how to become rich, है ना। लेकिन वो क्या है, वो आपकी consciousness, उसने आपके अंदर चेतना जगाई जिससे आप उसको फॉलो करेंगे, उसकी बातों को सुनेंगे। ठीक है, और जितना फॉलो करेंगे उतना उसको फ़ायदा होगा। ठीक है, और साथ ही साथ वो आपको एक ऐसा लिंक देगा डिस्क्रिप्शन में जिससे, जिसे एक रेफरल लिंक के तौर पे होगा। वो कहा कहेगा वो कि रेफरल आप फ्री में खोलिए, बाकियों में आपको दो सौ तीन सौ रुपये देने पड़ेंगे, यहाँ पे आपको दो सौ तीन सौ रुपये भी नहीं देने पड़ेंगे। तो दोस्तों बात करोड़ों की हो रही है, बात सौ रुपये से रिच बनने की हो रही है, और वहाँ पे दो सौ तीन सौ रुपये बचाने की बात भी हो रही है। तो दोस्तों यहाँ देखिए कि उस रेफरल लिंक को जब आप लॉगिन करेंगे या अपना अकाउंट खोलेंगे तो उससे 200, 400, 500 कुछ हिस्सा हर एक रेफरल लिंक से उसके अकाउंट में जाएगा। तो दोस्तों बेसिकली वो अपने फ़ायदे के लिए आपकी चेतना को यूज़ कर रहा है, ठीक है। भले ही आप इन्वेस्ट करके उससे अमीर हो जाएं वो अलग बात है, लेकिन इतना आसान नहीं है। एंड ये जो सोर्स स्टॉक मार्केट की फॉल्स consciousness लोगों में जगा रहे हैं लोग, वो सिर्फ अपने फ़ायदे के लिए, यानी कि आपके ऊपर, आपके माइंड के ऊपर, आपकी चेतना के ऊपर वो राज कर रहे हैं, ठीक है दोस्तों। इसी तरह की दो चार मोटिवेशनल वीडियो देखकर, ठीक है, regarding market, how to become rich, बहुत ईजी है अगर आप घुस जाते हैं और बिना किसी नॉलेज के, ठीक है दोस्तों, तो आपको उसमें नुकसान होगा। फ़ायदा किसको होगा? जो आपको आपके अंदर ये consciousness जगा रहा है, जिसको आप फॉलो कर रहे हैं, मतलब आपसे तो वो पहले ही ऊपर है आपकी क्लास से, ठीक है। तो ये जो डिफरेंस है इसको ख़त्म करने की बात करते हैं marxism में कि ये जो क्लास डिफरेंस है ये होना ही नहीं चाहिए। एंड इंसान को क्या करना चाहिए, इस false consciousness को छोड़कर क्लास कॉन्शियस होना चाहिए। अब ये क्लास कॉन्शियस क्या है? classconsciousness को हम समझते हैं दोस्तों, कोई भी इंडिविजुअल वर्कर है, ठीक है, know that they are being exploited in order to produce surplus value. Surplus value हमने पहले बात की थी कि जैसे मान लीजिए प्रोड्यूस जो है सौ रुपये का आउटपुट है और मजदूर को दिए जा रहे हैं उसमें से पाँच रुपये, तो बाकी सारी सरप्लस वैल्यू हुई, इतना बाकी नब्बे रुपये बेनिफिट वो ले लेगा, पाँच रुपये मान लीजिए खर्चा खुर्चा आ गया, ठीक है, तो टोटल फाइव रुपीज़ मिल रहे हैं उसे हंड्रेड रुपीज़ के बदले में। तो दोस्तों ये जो इंडिविजुअल वर्कर है उसका शोषण किया जा रहा है, एक्सप्लॉइट किया जा रहा है, उन्हें ये चीज़ समझ नहीं है। However the working class must realise that they are being exploited, ठीक है, not only as individual but as a class, ठीक है। अब ये जो मैंने आपको एग्जांपल दिया है how to become rich, ये सारी की सारी कौन सी क्लास होगी जो जल्दी अमीर बनना चाहती है, ठीक है, उस क्लास में वो लोग आ जाएंगे, ठीक है, बहुत जल्दी अमीर बनना चाहती है और बिना कुछ किए हुए। तो इस तरह की क्लास के ऊपर इसका असर पड़ेगा, ठीक है। और ये चीज़ पहचाननी है इंडिविजुअल को, ठीक है, दी अवेयरनेस होनी चाहिए उसे कि मैं सोसाइटी में कौन से इकोनॉमिक रैंक को होल्ड करता हूँ and the social class and economic rank in the context of larger society. India की सोसाइटी बहुत लार्ज है, तो उस सोसाइटी में मेरा क्या रैंक है, ये हम समझने के लिए कर रहे हैं, ठीक है। false consciousness दोस्तों मीडिया के माध्यम से या एडवर्टीजमेंट, इन सब के माध्यम से जगाई जाती है रूलिंग क्लास द्वारा, ठीक है। जैसे कि आपने कई सारे ऐसे एग्जाम्पल देखे होंगे, होगी तो ऐड वो किसी गुटखे की या पान मसाले की, लेकिन उस ऐड के ऊपर घोड़े, शाही महल, ये सब चीज़ें दिखाई जाएंगी, ठीक है। तो दोस्तों इसी तरह से कोई ऐसी प्रोडक्ट होगा जिसके ऊपर उनको, लोगों को ऐसा दिखाया जाएगा अगर उनके पास ये चीज़ नहीं है तो मतलब जीवन व्यर्थ है, ठीक है। स्मार्टफोन है, अगर किसी पास स्मार्टफोन नहीं तो लोग स्मार्ट नहीं हो सकते। तो इस तरह की consciousness मीडिया जगाएगा, एडवर्टीजमेंट नेता लोग जगाएंगे, ठीक है। जो रूलिंग क्लास है कि हाँ हमारी गवर्नमेंट आ जाएगी तो हम पेट्रोल के दाम कम कर देंगे, इसके ऊपर ये कर देंगे, हम हमारे राज में सब अच्छा होगा, अच्छी सड़कें होंगी, अच्छी एजुकेशन होगी। तो इस तरह की false consciousness जगाएंगे वो लोगों के अंदर, चेतना जगाएंगे, ठीक है। और बाद में जब रूल करेंगे तो वो क्या होगा, उन्हीं की मर्जी चलेगी, उन्हीं की आइडियोलॉजी चलेगी, जो समाज में उनके थॉट्स हैं उसी के आधार पर जो भी काम होगा होगा, बाकियों को कौन पूछेगा। Next concept of Karl Marx is base and superstructure. वो कहते हैं कि base के अंदर, जैसे हम फाउंडेशन कहते हैं ना, घर की फाउंडेशन को हम base कहते हैं, superstructure ऊपर का ढांचा, तो कहते हैं ये आपस में इंटररिलेटेड हैं। जो superstructure है वो जो डिपेंड करता है base के ऊपर, जो superstructure है वो base से ही निकला है, ठीक है। Base क्या है? Base is the production force, जिसमें मटेरियल एंड रिसोर्स सब कुछ आ जाएगा, ठीक है। जनरली उसके अंदर ऐसी मटेरियल जैसे प्रोडक्शन होगी जो सोसाइटी को चाहिए, तो base के अंदर आ जाएगी मशीनरी, कोई भी ऐसी चीज़ जिससे हमें प्रोडक्शन में मदद मिल रही है, वो सारे लोग, पूंजीवादी, कैपिटलिस्ट एंड प्रोलेटेरिएट, बोर्जुआजी, सब के सब base के अंदर आते हैं और यहीं से निकलेगा दोस्तों superstructure, ठीक है। तो यहीं से ग्रो होगा superstructure. Superstructure grows out of the base और ये रिफ्लेक्ट करता है किसको? The ruling class interest. तो दोस्तों base and superstructure क्या है, वो आपस में लिंक हुए, they are the linked concept developed by Karl Marx. तो superstructure में वो सभी की सभी चीज़ें आ जाती हैं, जैसे कल्चर हो गया, आइडियोलॉजी आ गई, रूल रेगुलेशन हो गया, सोशल पॉलिटिकल स्ट्रक्चर हो गया, which are indirectly related to base. Base में तो खाली प्रोडक्शन, गुड्स, इन सब चीज़ों की बात हो रही है, मटेरियलिस्टिक चीज़ों की। लेकिन जो ग्रो हुआ है superstructure base से, ये क्या रिफ्लेक्ट करेगा? रूलिंग क्लास का इंटरेस्ट, और वो कानूनी तौर पर राज करेंगे दूसरी क्लास के ऊपर false consciousness जगा के, क्योंकि superstructure क्या करेगा, it only defends the power of elite class, जो पावरफुल लोग हैं उन्हीं को डिफेंड करेगा, और साथ ही साथ it may only benefit the ruling class, जबकि दूसरों की ओर कोई ध्यान नहीं दिया जाएगा। और वो आइडियोलॉजी कैसी होगी, जो कल्चर होगा, जो रूल रेगुलेशन होंगे, वो सारे के सारे किसके इंटरेस्ट में होंगे? जो रूलिंग क्लास है उनके इंटरेस्ट में होंगे, जो गवर्नमेंट राज कर रही है। और वो जो गवर्नमेंट होगी वो अमीरों की होगी। और रिलीजियस बिलीफ कैसे होंगे, रिलीजियस आइडियोलॉजी कैसी होगी, वो लोगों से यही कहेगी कि अपनी अथॉरिटी को ओबे करो। तो इस तरह से क्लास स्ट्रगल चलता ही रहेगा। और ये क्लास स्ट्रगल को बेसिकली ख़त्म कर देना चाहते थे मार्क्सिस्ट लोग। कहते थे कि जो क्लास स्ट्रगल है ना, ये सारी की सारी जड़ है जो ये सोसाइटी में कन्फ्लिक्ट है उसकी। दोस्तों आपको ये समझ में आ गया होगा कि जो मार्क्सिस्ट थ्योरी है, व्यू ऑफ लिटरेचर है, ये क्या है, ये क्या अटेम्प्ट करती है। It attempt to explain why an author wrote a book, उसने क्यों लिखी, और उसमें वो ये चीज़ें उस समय की बात करते हैं और उसको मटेरियलिस्टिक पॉइंट ऑफ व्यू से आंकते हैं। जैसे कि आप जानते हैं कि न्यू क्रिटिक्स क्या करते थे, लैंग्वेज के ऊपर जोर देते थे, और विलियम वर्ड्सवर्थ जैसे नेचर की बात करते थे, ठीक है। और इस तरह से ये किसकी बात करते हैं, ये क्लास स्ट्रगल की बात करते हैं with the perspective of historical materialism. ये वो वर्क है लिटरेचर का जिसमें क्लास स्ट्रगल की बात की जाती है, और इस तरह से जो हमने ऊपर बातें डिस्कस की हैं उस क्लास स्ट्रगल को आंका जाता है, उस कन्फ्लिक्ट को, वो जो रेज होती है क्लास स्ट्रगल की वजह से रूलिंग क्लास के बीच में जो कंपटीशन आता है, उन सब चीज़ों की बात करते हैं। और ये ये कहते हैं कि जो classconsciousness जब लोगों में जागेगी तब वो जैसे लेबर क्लास इकट्ठा हो और इस चीज़ के ख़िलाफ़ विद्रोह करे कि जो अमीर लोग हैं वो अमीर होते जा रहे हैं, वो उन्हें एक्सप्लॉयट कर रहे हैं, उन्हें एलिनेट कर रहे हैं, ठीक है, एक्सक्लूड कर रहे हैं सोसाइटी से, उन्हें एक्सप्लॉयट कर रहे हैं। जो falseconsciousness जगाई जा रही है ये ख़त्म हो और साथ ही साथ दोस्तों क्लास नाम की चीज़ सोसाइटी से ख़त्म हो जाए और रूल किसका हो, जो लेबर क्लास है, जो वर्किंग क्लास है, वही रूल भी करें, राज भी वही करें और समाज में सबको एक जैसा, जैसे प्रोडक्शन का बराबर का हिस्सेदारी मिले। ठीक है दोस्तों, तो ये था मार्क्सिस्ट व्यू। तो यहाँ से हमने समझ लिया कि Marxist view is that everything in class based society is economically determined, कि सारी की सारी चीज़ें जो हैं पैसा डिसाइड करता है, है ना, स्टेटस, समाज, पावर, और ये जो चीज़ें हैं ये ख़त्म हो जानी चाहिए। ठीक है दोस्तों। एंड फ्रेंड्स एक और इम्पॉर्टेंट चीज़, ये लिटरेचर को भी एक प्रोडक्ट के रूप में देखते थे। Marxist believe that work of literature is not a result of divine inspiration but it arise from economic ideology and and friends the view towards literature was that they see literature as a product of society, क्योंकि उनकी जो सोच थी वो मटेरियलिस्टिक थी और वो जो भी टेक्स्ट है उसको मटेरियलिस्टिक प्रोडक्ट ही समझते थे। एंड फ्रेंड्स वो बिलीव करते थे कि जो वर्क ऑफ लिटरेचर जो है is not a result of divine inspiration, लेकिन it arises out from economic and ideological circumstances surrounding its creation. जिस जब वो क्रिएट हुई है उसके आसपास की उस समय की क्या सिचुएशन थी इकोनॉमिक एंड आइडियोलॉजिकल, और वो रिफ्लेक्ट करती है ऑथर की अपनी क्लास को। ठीक है दोस्तों। फ्रेंड्स एट लास्ट एक और वर्क की बात कर लेते हैं कार्ल मार्क्स के, जिसका नाम है दास कैपिटल। आपने सुना भी होगा। इसमें ये क्या प्रपोज करते हैं, ये प्रपोज करते हैं कि जो कैपिटलिज्म है is the exploitation of labour and whose unpaid work is the ultimate source of surplus value. वो लेबर जिसका अनपेड वर्क है, जो मेन सोर्स है, अल्टीमेट फाइनल सोर्स है सरप्लस वैल्यू का, उसके बदले में उसे कुछ नहीं दिया जाता और उसे एक्सप्लॉइट किया जाता है, शोषण किया जाता है। तो फ्रेंड्स आई होप आपको कुछ बेसिक अंडरस्टैंडिंग हुई होगी और इसके आधार पर आप marxistviewofliterature को समझ सकते हैं। दोस्तों आई होप जो मैं आपको समझाने की कोशिश की है आपको समझ में आया होगा, और अगर अच्छा लगा है तो please like, share and subscribe. Thank you very much.